दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट, प्लीज़ ये गलतियाँ मत करना। जो भी RRC GROUP-D की तैयारी कर रहा है उनसे सभी से मेरा निवेदन है कि ये गलतियाँ ना करें, ठीक है। सबसे पहले आप अपनी पढ़ाई पे फोकस करो, सेल्फ स्टडी का टाइम है, सेल्फ स्टडी करो। यूट्यूब पे ऐसे वीडियो ढूंढना बंद करें कि GROUP-D का एग्ज़ाम पोस्टपोन। ये मैंने वीडियो बनाया सिर्फ इसीलिए है क्योंकि मैं आपको सच्चाई बता सकूँ। मैंने बहुत सारे वीडियो देखे हैं अभी एक दो दिन में, ठीक है, और ट्रेंडिंग में और चल रहे हैं ये वीडियोस कि GROUP-D का एग्ज़ाम पोस्टपोन। भाई कोई एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं हुआ है। आरआरसी के द्वारा कोई नोटिफिकेशन आया है क्या, ये बताओ आप। तो आरआरसी के द्वारा कोई नोटिफिकेशन आया है ऐसा जिसमें उसने बोला हो कि पोस्ट, एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया? नहीं आया ना, सब बकवास है, सब कुछ बकवास है। इन बकवास बातों में ना आए कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया क्या। फिर बोल रहे हैं कौन कौन जोन, जोन के एग्ज़ाम पहले होंगे। क्यों? तुम्हें पता है कौन कौन जो, जोन के एग्ज़ाम पहले होंगे? तुम हो आरआरसी में, तुम बैठे हो। सब बकवास बातें हैं ये, बिल्कुल बकवास बातें हैं। इन पे बिलीव बिल्कुल भी मत करना, बिल्कुल भी बिलीव मत करना कि कौन कौन जोन के एग्जाम पहले होंगे, GROUP-D का एग्जाम पोस्टपोन हुआ, कितनी रही कट ऑफ। कैसे पता सकता है भाई कोई भी कितनी रही कट ऑफ? सब कुछ डिपेंड करता है बच्चे कितने बैठेंगे, कौन कौन, कौन सा एग्जाम कितना टफ आ रहा है, कौन सा एग्जाम कितना ईजी आ रहा है। नॉर्मलाइजेशन नाम की भी तो चीज़ रहती है। कट ऑफ कितनी रहेगी, आप बोल दो कि अपने हिसाब से सत्तर बोल दो, कोई अस्सी बोल देगा, उससे होगा क्या? बच्चे के दिमाग में आ जाएगा अरे यार कम से कम सत्तर क्वेश्चन तो करके आने पड़ेंगे टाइम। उसको वहाँ पे पैंसठ क्वेश्चन बिल्कुल एक्यूरेट भी आ रहे होंगे ना, वो वहाँ पे सात आठ क्वेश्चन एक्स्ट्रा में लगाएगा क्योंकि उसको पता है पैंसठ क्वेश्चन में सिलेक्शन होना नहीं है। सब बकवास बातें हैं। अरे नॉर्मलाइजेशन नाम की चीज़ भी होती है, रेलवे में तो बहुत अच्छा नॉर्मलाइजेशन होता है, पता है ना ये चीज़ तो। दस दस नंबर पड़ जाते हैं, लेकिन आप नेगेटिव करके आओगे तो वहाँ पे आपका उतना ही नॉर्मलाइजेशन में डिफरेंस पड़ जाता है। फिर सब गुमराह करने वाली बातें हैं, सब कुछ बकवास बातें हैं। इनकी इन बकवास बातों में बिल्कुल भी मत आना। आपके पास एक महीना बचा है, जम करके पढ़ाई करो, मॉक दो यार, रहो मोटिवेट रहो, मोटिवेशन वाले वीडियो देखो कहीं पे। अगर आप डीमोटिवेट हो रहे हो तो कहीं पे मोटिवेशन वाली चीज़ वीडियो देखो। वैसे तो मोटिवेशन नाम की कोई चीज़ होती नहीं है, बट फिर भी थोड़ा बहुत अगर आपको लगता है कि मोटिवेशन मिलता है तो वो वीडियो देख लो। इन सब वीडियो से तो बढ़िया है जो भी आप देख रहे हैं। मैंने देखा लोगों के लाखों व्यूज़ हो रखे हैं इन, इन वीडियोज़ पे कि एग्जाम पोस्टपोन हो गया, कौन कौन से जोन के पहले एग्जाम होंगे। अरे और तो और एग्जाम में कितने बच्चे बैठेंगे इस पर भी वीडियो बना दिया लोगों ने तो। और ये पता है आज की बात नहीं है, जब मैं तैयारी करता था ना तो मैं भी बहुत सारे ऐसे वीडियो देखता था ना यूट्यूब पे, मतलब एग्जाम में इतने बच्चे बैठेंगे, एग्जाम हुआ नहीं उससे पहले डिक्लेयर कर देते हैं, भविष्यवाणी कर देते हैं आकर के यूट्यूब पे कि एग्जाम में इतने बच्चे बैठेंगे। क्यों? आपको पता है क्या? आपको पता है कि मैं एग्जाम दूंगा कि नहीं दूंगा? मेरा ये सवाल उन, उन यूट्यूबर्स से है कि आपको पता है कि मैं एग्जाम दूंगा कि नहीं दूंगा? अब अपनी मर्जी से आकर के कुछ ही बता रहे हैं, बोल रहे हैं कि NTPC वाले बच्चों ने जिन्होंने पेपर दे दिया वो पेपर ही नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे NTPC वाले बच्चे? बहुत सारे बच्चे ऐसे वो पेपर देंगे। हिंदुस्तान में इतनी बेरोजगारी है, क्यों नहीं देंगे बच्चे पेपर? यार डेढ़ करोड़ फॉर्म भरे गए थे इसके, शायद डेढ़ से दो करोड़ फॉर्म भरे गए हैं।
तो बच्चे क्यों नहीं देंगे पेपर? बेरोजगारी है तभी तो इतने फॉर्म भरे गए थे ना। और कोरोना के बाद से तो गवर्नमेंट जॉब की वैसे भी बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ चुकी है, ना जाने कितने बच्चे तैयारी कर रहे होंगे और सब पेपर देंगे। इन सब चीज़ों के चक्कर में बिल्कुल ही मत रहना, रिलैक्स मत हो जाना कि पचास परसेंट बच्चे पेपर नहीं देंगे, अपन आराम से कर लेंगे। अपनी तैयारी को अच्छा करो। पढ़ने वाले बच्चा जो होता है ना, उसको फ़र्क नहीं पड़ता इन सब चीज़ों से कि एग्ज़ाम में कितनी कट ऑफ रहेगी, क्या रहेगी, क्या नहीं रहेगा। अपनी पढ़ाई पे ध्यान देता है सिर्फ वो। एक पढ़ने वाले बच्चे को तो ये भी ये भी नहीं पता होता कि उसने आज क्या पहना है। आठ आठ दिन, नौ नौ दिन वो एक ही ड्रेस पहन करके अपना काम चला लेता है। वो होते हैं पढ़ने वाले बच्चे जिनको ये नहीं पता होता कि रात कब हो रही है, सुबह कब हो रही है। चौबीस घंटे में उनको ये नहीं पता होता कि अभी क्या टाइम हो रहा है, सिर्फ पढ़ाई में ध्यान लगाते हैं वो अपना। बारह बारह चौदह चौदह घंटे पढ़ रहे हैं लोग बाग, सोलह सोलह घंटे पढ़ते हैं। लाइब्रेरी में जाकर देखो, अगर आप लाइब्रेरी में जाते हैं तो लाइब्रेरी में जाओ एक बार, देखो वहाँ पे बच्चे कितना पढ़ रहे हैं, क्या क्या पढ़ रहे हैं बच्चे, किस किस तरीके से पढ़ रहे हैं बच्चे। और यहाँ पे यूट्यूबर्स आकर के बोलते हैं एग्ज़ाम में कितने बच्चे बैठेंगे, पचास परसेंट बच्चे बैठेंगे। इतना गंदा वीडियो बना रखा है, मतलब पचास परसेंट बच्चे बैठेंगे, कैसे भाई, क्यों बैठेंगे ये बताओ। पचास परसेंट और साठ परसेंट बैठ गए तो फिर क्या होगा, और सौ के सौ ही परसेंट बैठ गए तो फिर क्या होगा उससे। इसलिए बोल रहा हूँ सब बकवास बातें। कितनी रही कट ऑफ, इसके इस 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 चक्कर में तो बिल्कुल मत रहना कि कितनी रही कट ऑफ। लोग आकर बोल रहे हैं कि यहाँ से साठ कट ऑफ रहेगी, यहाँ से पैंसठ कट ऑफ रहेगी, यहाँ से सत्तर कट ऑफ रहेगी, पता नहीं कितनी कितनी कट ऑफ बता रहे हैं। भाई एक नॉर्मल बच्चा जो एक दो साल से पढ़ रहा होता है ना, वो अपने आप को सिक्सटी परसेंट तो ले ही आता है किसी भी एग्ज़ाम में। हंड्रेड में से सिक्सटी परसेंट तो वो तैयारी कर ही लेता है। सिक्सटी परसेंट के ऊपर जाने में उसको एक एक दिन, एक एक दिन ऊपर जाने के अंदर उसको बहुत एक्स्ट्रा एफर्ट्स देने पड़ते हैं। अगर ये चीज़ याद रखना, हम सब समझने की कोशिश करना, आपने वहाँ पे एग्जाम में पैंसठ क्वेश्चन लगा दिए, अगर आपने किसी का वीडियो देखा उसने आपको ऐसे बोल दिया था कि आपके जोन से सिक्सटी फाइव कट ऑफ जाएगी, ठीक है, तो आप वहाँ पे कोशिश यही करोगे, क्योंकि हो सकता है कि आपको पता हो कि यार इसमें से दो तीन क्वेश्चन गलत हो सकते हैं, आप यहाँ पे भी दो तीन चार तुक्के लगाया हो, समझने की कोशिश करना, बिल्कुल प्रैक्टिकल चीज़ बोल रहा हूँ आपकी मैं। यहाँ पे भी आप तुक्के लगाए हो कि चार पाँच तुक्के लगा दिए आपने, पाँच तुक्के लगा दिए और पाँचों के पाँचों गलत हो गए, प्लस दो तीन इसमें से गलत हो गए, आठ क्वेश्चन गलत हो गए। आपको पता है नॉर्मलाइजेशन में कितना इफेक्ट पड़ता है इस चीज़ का? अगर आप पैंसठ क्वेश्चन करके आते हो, तीन ही गलत हो रहे होते तो क्या पता नॉर्मलाइजेशन में आपके दस नंबर बढ़ते, क्या पता कितने नंबर बढ़ते आपके। और वहाँ पे आप दस क्वेश्चन एक्स्ट्रा लगाने के चक्कर में ये दस नंबर भी गवा दो, इसमें से चार पाँच नंबर आ रहे हो, क्या पता। तो आपकी सबसे पहली चीज़ आपकी सेल्फ स्टडी रखो, खुद के ऊपर भरोसा रखो और इन सब चीज़ों इन सब चीज़ों में अपना टाइम वेस्ट करना बंद करो। एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया क्या, एग्ज़ाम कब होगा, एडमिट कार्ड कब होगा, एडमिट कार्ड जब होगा तो नोटिफिकेशन आएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा, मैं वीडियो लेकर के आऊँगा उसका, जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तब।
और इन सब चीज़ों को छोड़ो, कौन कौन से जोन में, कौन कौन से जोन की पहले एग्ज़ाम होगी, कितनी रही कट ऑफ। आप पढ़ाई कर रहे हो, खुद के ऊपर भरोसा रखो, पेपर क्लियर करके आप ही आओगे। ये सब वीडियोस देखने से पेपर क्लियर नहीं होते हैं, कितनी रही कट ऑफ, ये एग्ज़ाम में कितने बच्चे बैठेंगे, इन सबको देखने से कभी पेपर क्लियर नहीं होगा, कभी क्लियर नहीं होगा। आपका सिर्फ टाइम वेस्ट हो रहा है। फोकस करो अपने ऊपर, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक दो, मॉक टेस्ट इतने दो जिसकी कोई हद नहीं। एक आप प्रीवियस ईयर मॉक दो 2018 का जो पेपर होते सारे, वो मॉक टेस्ट दो। दूसरा आप मॉक टेस्ट दो जो टेक्स्ट बुक पे, अगर टेक्स्ट बुक पे दे रहे हो तो टेक्स्ट बुक वाले जो मॉक दे रखे हैं वो दो, अगर ग्रेड अप पे दे रहे हो तो ग्रेड अप वाले जो मॉक टेस्ट उन्होंने दे रखे हैं वो दो। जहाँ कहीं से भी आप मॉक टेस्ट दे रहे हैं दें। मॉक टेस्ट से क्या होगा, आपका नंबर बढ़ेगा, ये सबको पता है कि मॉक टेस्ट ही ऐसी चीज़ है जो आपको एग्जाम में बहुत हेल्प देती है। और दूसरी चीज़, आप मैथ्स के अंदर कैसे रिवाइ-, रिवीजन करते हैं मेरे को पता नहीं, लेकिन मैं आपको एक बेस्ट तरीका बता के जाऊँगा यहाँ पे आज मैथ्स को रिवाइज़ करने का। आप क्या करना, चैप्टर लिखना आपका, जैसे मैंने लिख लिया पहला परसेंटेज, ठीक है, परसेंटेज हो गया आपका परसेंटेज। दूसरा मैंने लिख लिया प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है। तीसरा लिख लिया मैंने रेशियो, चौथा मैंने लिख लिया ट्रिग्नो, पांचवा मैंने लिख दिया आपका जियोमेट्री, छठा मैंने लिख दिया एल्जेब्रा। मैंने इसके 10 क्वेश्चन सेलेक्ट करे, इसके 20 क्वेश्चन सेलेक्ट करे, इसके 20 क्वेश्चन सेलेक्ट करे, इसके 30 क्वेश्चन सेलेक्ट करे, इसके मैंने 50 क्वेश्चन सेलेक्ट करे और इसके मैंने आपके कर दिए 30 क्वेश्चन सेलेक्ट कर दिए, ठीक है। अब समझने की कोशिश करना, ठीक है। आपके पास जो भी कंटेंट है, जहाँ कहीं से भी आपके पास कंटेंट पड़ा हुआ है, ठीक है, जिस भी टीचर से आप पढ़ रहे हैं, जिसका भी आपने आज तक कंटेंट पढ़ा है, बढ़िया पढ़ा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हर टीचर अपने अपने बेस्ट होता है, वो बेस्ट ही देने की कोशिश करता है अपना पूरा, उसको भी अपना रिजल्ट देना होता है। समझने की कोशिश करना, आप इस तरीके से अपना जो भी कंटेंट आपके पास पड़ा है उसको इकट्ठा करना, ठीक है, हर चैप्टर का, और ऐसे सोचना और या फिर एक डायरी लेना, उसमें लिखना कि पर ऐसी जिस तरीके से मैंने बनाया इस तरीके से पूरा एक लिख लेना, ठीक है। फिर करना क्या, 10 क्वेश्चन मैथ्स के इसके परसेंटेज के सॉल्व करना, फिर 20 क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस के सॉल्व करना, 20 क्वेश्चन रेशियो के सॉल्व करना, 30 क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री के सॉल्व करना, 50 क्वेश्चन ज्योमेट्री के सॉल्व करना और एल्जेब्रा के 30 क्वेश्चन सॉल्व करना। अब ऐसे क्या होगा, समझने की कोशिश करना, पेपर में वहाँ पे आपके क्वेश्चन आएंगे, मिक्स क्वेश्चन आएंगे, और आपको अब जो प्रैक्टिस करनी है ना वो मिक्स की ही प्रैक्टिस करनी है और मिक्स में ही एक्सपर्ट बनना है आपको। अपन मॉक टेस्ट इसीलिए देते हैं क्योंकि वहाँ पे सारे मिक्स क्वेश्चन आते हैं। और अब कोशिश यही करो कि दिमाग इसी तरीके से आप जो भी वर्क कर रहे हो ना, इस तरीके से वर्क करो, आपका हर तरीके का इस तरीके से वर्क करो कि मिक्स सब कुछ आप मिक्स में पढ़ पाओ। जैसे जो पूरी मैथ्स है उसको मिक्स में पढ़ो। जैसे मैंने यहाँ पे इतने क्वेश्चन लिख दिए, जैसे कितने हो गए ये 50, 100 और 160 क्वेश्चन हो गए ये। 160 क्वेश्चन आप निकाल रहे हो इन इतने सारे चैप्टर्स के, मतलब आपका रिवीजन हो रहा है 6 चैप्टर का। और अगर आप 160 क्वेश्चन एक ही चैप्टर के निकालोगे, एक ही चैप्टर के निकालोगे तो आपका रिवीजन होगा सिर्फ एक चैप्टर का।
अभी आपको रिवीजन करना है ज़्यादा से ज़्यादा, बेस्ट से बेस्ट। ये बेस्ट तरीका मानता हूँ मैं एक रिवीजन करने का मैथ्स का, तो सबसे बेस्ट तरीका यही मानता हूँ मैं, ये बेस्ट तरीका है, सबसे बेस्ट तरीका। आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। मैं तो इसी तरीके को अप्लाई करता था, आज भी इसी तरीके को अप्लाई करता हूँ अगर मेरे को अभी रिवीजन करना होता है तो किसी भी चीज़ का, ठीक है। बाकी इन सब अफवाहों से दूर रहें कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया है, कौन से जोन के पहले एग्ज़ाम होंगे, कितने फेजेज़ में एग्ज़ाम होंगे, क्या होंगे। जब भी एग्ज़ाम होगा एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा आपके पास, एडमिट कार्ड का एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा आपके पास, ठीक है। समझ रहे हो मेरी बात को जो समझाना चाह रहा हूँ। एग्ज़ाम में कितने बच्चे बैठेंगे कोई मायने रखता, मायने सिर्फ आपकी मेहनत रखती है, आपकी सेल्फ स्टडी मेहनत रखती है। आपसे निवेदन करना चाहता हूँ कि सिर्फ अपनी सेल्फ स्टडी पे ध्यान दें। अगर कुछ नहीं आ रहा है आपको तो यूट्यूब पे देखें, जैसे अगर मैथ्स में कुछ नहीं आ रहा है, किसी और सब्जेक्ट में कुछ नहीं आ रहा है, तो उन सब चीज़ों का आप सर्च करें यूट्यूब पे। लेकिन इन सब चीज़ें और इन सब अफवाहों से बिल्कुल दूर रहें। ये भी जितनी अफवाहें हैं ये इन सबसे दूर रहें, ठीक है। और सबसे लास्ट चीज़ थोड़ा बहुत मैं मेरे बारे में बता देता हूँ। मैं 2018 के बेस्ट क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेट्स करवा रहा हूँ, मतलब 3-4 मॉक को इकट्ठा करता हूँ, उनमें से जो बेस्ट क्वेश्चन होते हैं वो लेकर के आता हूँ आपका। आप इस जो मेरा बैच है इसको आप देख सकते हैं, ठीक है। और अच्छा लगे तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। गारंटी है ये आपको बहुत हेल्प करेगा। अगर आप मुश्किल से 30-40 मिनट का एक लेक्चर होता है, देख सकते हैं आप उसको, टू एक्स की स्पीड में भी देखेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। आपको वहाँ पता लगेगा कि एक बार के लिए लेवल किस तरीके का आता है GROUP-D का। तो ज़रूर उस सीरीज़ को देखें एक बार, इसी चैनल पे आपको सीरीज़ भी मिल जाएगी, ठीक है। और इन अफवाहों से प्लीज़ दूर रहें। और आप सभी को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। अब जब भी एडमिट कार्ड आएगा मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आऊँगा, ठीक है। तब तक के लिए बाय।